Road safety world T twenty series में इंडिया लेजेंड्स और वेस्ट इंडीज लेजेंड्स के बीच खेले गए सेमीफाइनल मैच में एक बार फिर सिक्सर किंग युवराज सिंह ने छह छक्के लगाकर क्रिकेट जगत में तहलका मचा दिया है। युवराज की इस आक्रामक पारी के बाद उन्हें ICC T20 world cup के लिए टीम इंडिया में वापसी की मांग उठ रही है। दोस्तों, अगर आप भी युवराज सिंह की बल्लेबाजी पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, क्या आप एक बार फिर भारतीय टीम में युवराज सिंह को देखना चाहते हैं? तो कमेंट्स करके अपनी राय हमें ज़रूर बताएँ। आपको बता दें कि इंडिया लेजेंड्स की टीम की बल्लेबाजी के दौरान मोहम्मद कैफ के आउट होने के बाद इंडिया लेजेंड्स की बल्लेबाजी दबाव में आ चुकी थी, लेकिन इसके बाद बल्लेबाजी करने आए दिग्गज बल्लेबाज युवराज सिंह एक बार फिर पुराने अंदाज में दिखे। पिछले मैच की तरह एक बार फिर सिक्सर किंग युवराज सिंह ने लगातार तीन छक्के जड़कर विरोधी टीम के गेंदबाजों के हौसले पस्त कर दिए। आपको बता दें कि 19वें ओवर में युवराज सिंह ने कुल चार छक्के जड़े। इसके बाद 20वें ओवर में भी नहीं थमा युवराज सिंह का तूफ़ान। पारी के आखिरी ओवर में भी युवराज ने दो शानदार छक्के जड़कर इंडिया लेजेंड्स का स्कोर 218 रन तक पहुँचा दिया। मात्र 20 गेंदों की पारी के दौरान युवराज ने उनचास रन बनाकर साबित कर दिया है कि आज भी वह भारत ही नहीं, बल्कि विश्व के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज हैं। आपको बता दें कि पहले बल्लेबाजी करने उतरी इंडिया लेजेंड्स की तरफ़ से वीरेंद्र सहवाग और सचिन तेंदुलकर ने शानदार बल्लेबाजी की। वीरेंद्र सहवाग ने मात्र 17 गेंद पर 35 रन की तूफानी पारी खेली, जबकि सचिन तेंदुलकर 42 गेंद पर पैंसठ रन जड़ दिए।